Good morning. Uttar Pradesh panchayat chunav में लगे हुए सभी कर्मचारियों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। Panchayat chunav 2021 को लेकर के बहुत बड़ी खबर है इस वीडियो में। आप जानते हैं कि इस समय प्रदेश के हालात क्या हैं। ज़िंदगी दांव पर लगी हुई है। लोग घरों से बाहर निकलने में घबरा रहे हैं। जिन कर्मचारियों की चुनाव में ड्यूटी लगी है, ट्रेनिंग में जाने से घबरा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर खतरा इस बात का है कि कहीं वो भी कोरोना से संक्रमित ना हो जाएं। जो लोग प्रशिक्षण में जा रहे हैं उनमें भी बहुत से लोग कोरोना से संक्रमित मिल रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या लग रहा है कि ये चुनाव संभव है? इस संबंध में ऑनरेबल HIGH COURT ने क्या आदेश किया है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो आइए देखते हैं ऑनरेबल HIGH COURT ने इस संबंध में उत्तर प्रदेश सरकार को क्या डायरेक्शंस दिया है, क्या आदेश पारित किया है। ये खबर है प्रयागराज से। इलाहाबाद HIGH COURT ने मंगलवार, मंगलवार यानी 13 अप्रैल को उत्तर प्रदेश सरकार को उन जिलों में कम से कम 2 से 3 सप्ताह के लिए पूर्ण लॉकडाउन लगाने और लोगों की भीड़ 50 तक सीमित करने की संभावना तलाशने का निर्देश दिया, जहां कोरोना वायरस का संक्रमण खतरनाक ढंग से बढ़ रहा है। ये ऑनरेबल HIGH COURT का आदेश है। उन जिलों में कम से कम 2 से 3 सप्ताह के लिए पूर्ण लॉकडाउन लगाने के लिए और लोगों की भीड़ 50 तक सीमित करने की संभावनाएं तलाशने का निर्देश दिया है। तो अगर 2 से 3 सप्ताह के लिए पूर्ण लॉकडाउन लग जाएगा तो क्या Panchayat ELECTION पॉसिबल है? लोगों की भीड़ 50 तक सीमित करने की संभावनाएं तलाश करना है तो ऐसी स्थिति में क्या Panchayat ELECTION संभव है? न्यायमूर्ति सिद्धार्थ वर्मा और न्यायमूर्ति अजित कुमार की पीठ ने उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज, इलाज और पृथकवास केंद्रों की स्थिति को लेकर दायर एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए ये आदेश पारित किया है। तो चूंकि कोर्ट का आदेश है, ऑनरेबल HIGH COURT का आदेश है, तो मानने के लिए प्रदेश सरकार बाध्य है। कम से कम 2 से 3 सप्ताह के लिए पूर्ण लॉकडाउन उन जिलों में जहां पर संक्रमण खतरनाक ढंग से बढ़ रहा है।
ऑनरेबल कोर्ट के आदेश की कुछ पंक्तियां बहुत ही महत्वपूर्ण है। पीठ ने राज्य सरकार को अस्पतालों के लिए अधिक संख्या में आईसीयू बेड खरीदने का निर्देश दिया। अगली सुनवाई की तारीख 19 अप्रैल तय की है और कहा है, हमें चुनाव से अधिक सार्वजनिक स्वास्थ्य को प्राथमिकता देनी होगी और सरकार से मौजूदा स्थिति को देखते हुए सार्वजनिक स्वास्थ्य के हर विभाग को दुरुस्त करने की उम्मीद की जाती है। तो ऑनरेबल कोर्ट ने कहा है कि चुनाव से अधिक सार्वजनिक स्वास्थ्य को प्राथमिकता देनी होगी। तो इसका मतलब ये है कि उन ज़िलों में या तो चुनाव टाले जा सकते हैं जहां पर कंप्लीट लॉकडाउन लगेगा, या फिर कोई और वैकल्पिक व्यवस्था बना करके सरकार को 19 अप्रैल को ऑनरेबल कोर्ट में अपना जवाब दाखिल करना होगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। ये जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.